कारगिल युद की कहानी उस शक्स के बिना अधूरी है जिसने सबसे पहले आतंकियों के भेश में पाकिस्तानी सेना को कारगिल की पहाडियों पर देखा था कारगिल की पहाडियों पर देखने वाले शक्स का नाम ताशी नाम गयाल है कारगिल के गैर कौन गाउं में रहने वाले ताशी ने 12,000 रुपे में एक याक खरीड़ था जो 2 मई 1999 को खो गया था अपने याक को खोसते हुए ताशी कारगिल के वन्जू टॉप पर पहुँच गए इसी दोरान उन्हें अपना याक नजर आ गया और साथ ही उन्हें वो भी नजर आ गया जिसे कारगिल युद की पहली घटना माना जा सकता है दरसल ताशी ने कुछ संदिक लोगों को देखा और भारतिय सेना को ततकाल इस बारे में जानकारी दी जिसके बाद शुरुआती जानकारी को फुट्ता कर भारतिय सेना ने ओपरेशन विजय शुरू कर दिया और आतंकियों के भेश में आये पाकिस्तानी सेना के जवानों का अंजाम तक पहुचाना शुरू कर दिया। बता दे इस जंग में देश ने लगभग 527 से जादा वीर योधाओं को खो दिया। वहीं 1300 से जादा घायल हुए थे।